हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे रात का टाइम है और खाना पीना हो चुका है फ्रेंड्स। जो भी जैसे शाम का खाना बनता है, खाना खाने के बाद जो रात का डिनर जो होता है सब कुछ हो चुका है और बर्तन भी धुल चुके हैं और जो भी किचन काउंटर जैसे जैसे डेली साफ़ होता है वैसे हो चुका है। पर इस रूम का आज करना है मुझे धुलाई, क्योंकि यहाँ पे डबल बेड लगाए थे तो एक बेड यहाँ से हट चुका है, बाहर निकाल दिए हैं। बाहर जो चौकी दो साइड लगा के रखे थे तो एक साइड का चौकी हटा के और वहाँ बेड लगा दिए हैं, क्योंकि सनी के पापा को चौकी पे थोड़ा सा दिक्कत होता था, तो फिर हमने कहा बेड लगा देते हैं, आराम रहेगा उनको। तो फिर अब यहाँ से चौकी जो बेड हटा है, काफ़ी सारे बेड के नीचे धूल मिट्टी बैठ गए थे, तो हमने कहा बस रूम भी कुछ गंदा हो गया था क्योंकि गेहूं का कटाई चल रहा था तो रूम का धुलाई वगैरह हो नहीं पा रहा था। तो बस यहाँ का झाड़ू हो चुका है, रात में ही लगा रहे हैं क्योंकि रात में अच्छे से सूख भी जाएगा। और इस रूम में बच्चे लोग हमेशा आते जाते रहते हैं, तो फिर आ, जल दिन में अगर धोएंगे तो फिर बहुत मिट्टी मिट्टी सा हो जाएगा, क्योंकि बच्चे आएंगे ज़रूर, मानेंगे तो है नहीं। तो फिर इसलिए हमने कहा कि रात को ही धुल लेते हैं। और इतनी टाइम बज रहे हैं साढ़े दस, तो क्योंकि पूरा कमरा धोते धोते हमें साढ़े ग्यारह बज गया था, तो एक घंटा लग गया था। तो इतनी रात को सब लोग सो चुके हैं और मैं लगी हूँ धुलाई वगैरह करने में। और रात में अगर धुलाई करते हैं तो फिर सही भी रहता है, मॉर्निंग तक आराम से सूख भी जाता है। और बच्चे लोग जो इधर उधर करते हैं, आते जाते रहते हैं, मिट्टी वगैरह कर देते हैं रूम में, तो वो सब नहीं हो पाता है। और फिर भी कितना भी धुलाई कर लें फ्रेंड्स, पर यहाँ का ऐसे ही फ़र्श रहता है मेरे यहाँ का, क्योंकि बगल में ही तालाब है और उस वजह से कि किस वजह से ये जो नीचे नीचे का दीवार दिख रहा है ये भी ख़राब हो जाता है, और जो फ़र्श है वो भी ऐसे जैसे हमेशा दिखता रहता है, सफ़ेद सफ़ेद नमक से जैसे उखड़ा उखड़ा सा हमेशा ही रहता है। तो फिर भी डेली कितना भी पोछा वगैरह करें, झाड़ू लगाएं, धुलाई करें, फिर भी वो हमेशा रहता ही है। जैसे अभी धुलाई वगैरह हो रहा है, मॉर्निंग तक सूखते सूखते तो फिर वो नमक जैसा उखड़ ही जाएगा। तो यहाँ का फ़र्श ऐसे ही रहता है और बहुत जल्दी फ़र्श ख़राब भी होता है। तो इसीलिए हमने कहा कि जब वो नया घर जो बनेगा तो फिर दीवार पे भी नीचे नीचे तक वहाँ लगवा देंगे टाइल्स, और नीचे जो होता है इस पे भी लगवा देंगे जो पत्थर वाला टाइल्स होता है, तो फिर इस फर्श पे भी तो सही रहेगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा कितना भी प्लास्टर करवाएं और ठीक करवाते हैं फिर भी फूटते जाता है और बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा नमी भी होता है, सीलन सा हो जाता है।
तो इसीलिए हमने कहा नए घर में पहले ऐसे ही करवाएंगे, अब प्लस्तर नहीं करवाएंगे। और यहाँ पे हमने कर दिया टुल्लू को बंद। और ये मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग के बज रहे हैं साढ़े नौ, क्योंकि मॉर्निंग में भी यही सब करने में लगे हैं। मंगलवार का ब्लॉग है, सब मंगलवार के रात को ही ब्लॉग का स्टार्ट किए थे। तो ये है बुधवार के दिन का मॉर्निंग का। तो फिर यहाँ पे जो भी है मॉर्निंग का काम निपट चुका है। अभी थोड़ा बहुत कपड़ा भी मशीन में लगा है, कपड़ा भी धुलाई चल रहा है और दरी वगैरह भी रखे हैं धुलने के लिए। तो काफ़ी सारे काम अभी फैले भी हैं। तो हमने कहा कि अभी लाइट कट जाएगा तो उससे पहले हम पहले अपना जो ये काम है गेहूं धुलने का उसको कर लेते हैं, क्योंकि आटा भी ख़त्म होने वाला है। तो फिर गेहूं में काफ़ी सारी मिट्टी था तो हमने कहा कि इसको धुल के और अपना रख देते हैं, नहीं तो फिर लाइट कट जाएगा तो दिक्कत होगा और ये पूरे दिन में सूख भी जाएगा। तो यहाँ पे गेहूं धुलाई मेरा चल रहा है। और प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और घंटी को दबा के बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। और यहाँ पे गेहूं धुल के और टब में जो बाल्टी में भरे थे तो उसको धूप में उधर डालते जा रहे हैं। जो भी पानी है इसका निकल जाएगा तब इसको फैलाएंगे गेहूं को। और ऐसे करके काफ़ी सारा मिट्टी इस साल के गेहूं में हो गया है। तो फिर हमने कहा कि पहले धुल लेते हैं, नहीं तो फिर आटा ख़त्म हो जाएगा तो दिक्कत होगा, क्योंकि जो भी धुला हुआ गेहूं पहले का था वो ख़त्म हो चुका है। तो इसलिए पहले से धुल के फिर गेहूं रखते जाएंगे तो ठीक रहेगा। और इकट्ठा रखते जाते हैं, थोड़ा-थोड़ा करके धुलते हैं और बारिश के लिए भी इकट्ठा कर लेते हैं ड्रम में धुल के, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत होता है। और उधर गेहूं धुलने के बाद कोई भी क्लिप नहीं ले पाए थे। वही गेहूं धुलने के बाद जैसे नहाना होता है, पूजा करना, खाना बनाना, यही सब काम हुआ था। तब तक लड़कियां आ गई थी सिलाई सीखने के लिए। तो ऐसे तैसे करके पूरा दिन मेरा निकल गया और ब्लॉग में शूट नहीं कर पाई दिन में। और ये रात का क्लिप है, रात के बज रहे हैं, फिर वही धुलाई का काम चल रहा है, क्योंकि उस रूम को धुले थे मंगलवार की रात को और ये है बुधवार का रात। तो फिर साढ़े दस बज रहे हैं इस टाइम पे भी, लेकिन आज अभी बर्तन धुलाई नहीं हुआ है। बर्तन सारे सब कुछ खाना पीना खाने के बाद बाहर कर दिए हैं और किचन का कर रहे हैं क्लीनिंग, क्योंकि किचन भी मेरा काफ़ी गंदा हो गया था। और ऐसे जैसे डेली का होता है क्लीनिंग वैसे ही की हो, हो रहा था, बस वैसे पोछा वगैरह लग जाते थे और किचन काउंटर पे। तो हमने कहा इसको भी अच्छे से स्क्रब वगैरह करके साफ़ कर लेते हैं। और क्योंकि बाहर जब खेत का काम होता है तो घर का काम जैसे डेली करते हैं बस वैसे ही हो पाता है। और पोछा वगैरह धुलाई वगैरह काम ये सब तो रुक ही जाता है, तो बस इसीलिए। और अब खेत का काम फिनिश हो चुका है, गेहूं वगैरह सब कुछ हमारे रख रख चुके हैं और भूसा वगैरह भी हो चुका है, खेत से आ गया है। तो बस अब फ्री हो चुके हैं। तो बस घर का पहले साफ़ सफाई हमने कहा कर लेते हैं, क्योंकि गंदा गंदा सा फर्श भी हो गया था तो बहुत बहुत ज़्यादा मिट्टी भी निकल रहा है, देख सकते हैं काफ़ी मिट्टी निकला।
तो और जहाँ थोड़ा बहुत आटा वगैरह गिरा है तो उसको भी हम छुड़ा लेते हैं। और बुधवार का रात है तो आज इसको साफ़ कर रहे हैं इसलिए कि पूरा धुलाई वगैरह वैसे भी बुधवार को करते हैं, तो क्योंकि गुरुवार का व्रत रहता है हमारा, तो साफ़ सुथरा मिलना चाहिए। जो भी धुलाई वगैरह का काम होता है बुधवार को फिनिश कर लेते हैं, कपड़ा वगैरह जो भी कुछ होते हैं तो फिर हमारा ऐसे ही होता है। और दोपहर में ही धुलते किचन अपना, लेकिन लाइट ही नहीं था तो बस लाइट का वेट करना पड़ा मुझे। और जो भी कपड़ा वगैरह धुले थे तो बस वो मॉर्निंग में उसके बाद से लाइट कट गया तो उतना पड़ा भी है मेरा कपड़ा। तो इधर हमारा किचन का धुलाई भी चल रहा है, उधर हमारा कपड़ा भी लगाए हैं जो बचा हुआ था, जैसे दरी वगैरह बच गए थे तो उसको भी हम धुल लेंगे। कंबल वगैरह है तो फिर उसको भी धुल लेंगे। उससे पहले किचन धुल चुके हैं तो बस वाइपर से पानी निकाल देते हैं ताकि मॉर्निंग में अच्छे से सूख जाए हमारा किचन। तो बस क्योंकि बहुत ज़्यादा घर के साफ़ सफाई में भी बहुत वो होता है और बहुत ज़रूरी भी होता है, तो हमने कहा बस किचन धुल लेते हैं। और ऐसे खाली जब डेली घर का ही काम होता है तो फिर हमारा हमेशा दो दिन के बाद हमेशा किचन धुलाई होता ही रहता है। कितना भी पोछा रोज़ लगाएं और साफ़ करें, पर हम अपना काम करते ही रहते हैं धुलाई का हमेशा। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा रात का सीन दिख रहा होगा फ्रेंड्स, तो <laughs> क्या कर सकते हैं क्योंकि रात तो है ही, अंधेरा अंधेरा सा आप लोगों को दिख रहा होगा। तो इधर भी देख सकते हैं काफ़ी सारे जो आटा वाला हमारा जो डब्बा है जिसमें आटा रखते हैं उसको भी धुल रहे हैं। पहले इसको धुल के हटा दे रहे हैं यहाँ से, क्योंकि इसमें रखेंगे आटा और इसका आटा निकाल के रख दिए हैं छोटे से डब्बे में। तो बस गेहूं धुले हैं तो जो आटा पिसवा के आएगा, जब जब आटा पिसवा के आता है आटा वाला डब्बा भी धुल देते हैं। और यहाँ पे कंबल डाले थे सूखने वाले में तो ये भी सूख गया है, उसको फैला के आ गए हैं। इधर एक दरी बस बचा है तो इसको भी हम सुखवा लेते हैं अच्छे से, तो क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम भी हो चुका है। अभी बर्तन भी मुझे मांजना है, जो देख सकते हैं पूरा पीछे वाले जो टब है उसमें काफ़ी सारे बर्तन मांजने के लिए रखे हैं, तो बस सब बर्तन भी मांज के हटा लेते हैं फटाफट से। और ये सब करते करते काफ़ी रात हो गए थे फ्रेंड्स। और ये मॉर्निंग का क्लिप है, तो यहाँ पे गुरुवार का दिन है तो बस पूजा वगैरह हो चुका है। कान्हा को अपने पीला वस्त्र ही पहनाए हैं और बहुत ही प्यारे लग रहे हैं कान्हा हमारे। और यहाँ पे विष्णु भगवान को भी अपना फूल वगैरह चढ़ा दिए हैं, जैसे भी पूजा करते हैं वैसे ही। और गुड़ मुनक्का और जो भी कुछ होता है, चना का दाल, यही सब चढ़ाते हैं गुरुवार को। और यहाँ पे हमारा दिया जल रहा है, तो फिर हवा वगैरह भी अच्छे से लगेंगे हमारे कान्हा को। और गर्मी का समय आ गया है तो इनको भी फ़ैन का हवा चाहिए भाई, गर्मी लगेगा, इसलिए इस रूम में कर दिए हैं कान्हा को। और यहाँ पे देख सकते हैं चूल्हा जला लिए हैं और दाल हमारा हो चुका था। हम किचन में दाल गैस पे नहीं बैठाएं, हीटर पे ही रख दिए थे तो हो गया, लाइट था तभी। अब यहाँ पे फटाफट से चूल्हे पे ही बनाएंगे चोखा। और जो चावल और रोटी बन जाएगा, दाल हो ही चुका है। तो बस अब ब्लॉग यहीं तक फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए।